दोस्तों नमस्कार, happy Diwali, happy Diwali, happy Diwali. दोस्तों बहुत सारे लोगों के मन में डाउट है कि हम दीपावली क्यों मनाते हैं। दीपावली मनाने के बहुत सारे रीजन है, लेकिन जो एक आम लोगों में जानकारी है that is Shri Ram के वनवास से लौटने की खुशी में दीपावली मनाते हैं। जैसा कि रामायण में कहा गया है कि केकई ने श्री राम भगवान को चौदह साल के लिए वनवास भेज दिया। भगवान राम वनवास गए, वहाँ पे रावण जैसे राक्षसों का विनाश करके जब चौदह साल के बाद वापस अपने AYODHYA आए तो AYODHYA वासियों ने, देश के वासियों ने खुशी होकर वहाँ पे दीपावली मनाया और वह दिन था कार्तिक का अमावस्या का दिन, और उसी के खुशी में आज तक हम लोग दीपावली मनाते हैं। और इसी तरह जब हिंदू धर्म में कभी भी पर्व मनाया जाता है तो उसमें कई रीजन होते हैं, जिसमें से एक महाभारत को लिया जाता है, एक रामायण को लिया जाता है, हमारे जो वेदों में है उससे भी, भी उल्लेख किया गया है। दूसरा जो कारण है दीपावली क्यों मनाते हैं वह है पांडवों का अपने राज्य में लौटना। यस, महाभारत में शकुनी ने अपने जुए की चाल में पूरा प्रदेश, पूरा पांडवों का प्रदेश जीत लिया था और उसको तेरह वर्ष के लिए वनवास भेज दिया था। तेरह वर्ष काटने के बाद जब पांचों पांडव और उनके साथ जो भी लोग वापस जब आए, अपने क्षेत्र में आए, जब अपने राज्य में आए तो वहाँ की जनता खुशी होकर दीपावली मनाई और उसी दिन से दीपावली स्टार्ट हो गई। और वह भी दिन था कार्तिक का अमावस्या, और उसी दिन किसके साथ हम लोग दीपावली मनाते हैं। थर्ड that is राजा विक्रमादित्य का राज्याभिषेक। राजा विक्रमादित्य प्राचीन भारत के महान सम्राट थे, आदर्श राजा थे, उसकी उदारता, साहस के लिए जाने जाते थे। कहा जाता है कि कार्तिक की अमावस्या को ही उनका राज्याभिषेक हुआ था। ऐसे धर्मनिष्ठ राजा की याद में तभी से लोग दीपावली मनाते हैं और उस दिन से दीपावली मनाने की परंपरा शुरू हो गई। दोस्तों जो लास्ट जो रीजन है वह है MAA LAKSHAMI का अवतार। यस, दीपावली में MAA LAKSHAMI की हम लोग पूजा करते हैं, जगह जगह पंडालों में पूजा होती है, घर में होती है, दुकानों में होती है, सब जगह MAA LAKSHAMI की पूजा होती है। उसके बाद दीपावली का और ही ज़्यादा विस्तार हो जाता है। दोस्तों कहा गया है कि दीपावली का त्यौहार हिंदी कैलेंडर के अनुसार कार्तिक महीने के अमावस्या को मनाया जाता है और कहा जाता है कि इसी दिन समुद्र मंथन के दौरान MAA LAKSHAMI जी ने अवतार लिया था। MAA LAKSHAMI धन और समृद्धि की देवी मानी जाती है, इसलिए हर वर्ष हर वर्ष दीप जलने के साथ साथ माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, जिससे कि हमारे घर में सुख शांति आए, लक्ष्मी आए और दीपावली एक अच्छी तरह से पर्व मने। दोस्तों जो छठा रीजन है यह बहुत ही अच्छा रीजन माना जाता है कि इस त्यौहार को सिख समुदाय लोग अपने छठे गुरु हरिगोविंद जी के याद में मनाते हैं।
गुरु श्री हरि गोविंद जी मुगल सम्राट के जहांगीर के अंदर कैद थे और वह ग्वालियर जेल में बंद थे और इसी के इसी शुभ दिन उनको रिहा किया गया था और इसी के खुशी में सभी लोग दीपावली मनाते हैं और तब से यह पर्व हमारे पूरे समाज में मनाया जाता है। दोस्तों, और बहुत सारी कहानियां हैं, लेकिन इसी के दिन नरकासुर वध भी हुआ था। यस, इसी कार्तिक महीना के शुक्ल पक्ष की अमावस्या के दिन नरकासुर का वध हुआ था। दीपावली मनाने के त्यौहार सबसे बड़ी कहानी यह भी है। कहा जाता है कि इसी दिन प्रभु कृष्ण ने नरकासुर राक्षस का वध किया था। नरकासुर उस समय प्राग ज्योतिपुर का राजा था और वह इतना क्रूर था कि वह देव माता अदिति का भी बाली छीन लिया था। वह देव माता अदिति का बाली छीन लिया था। और आप लोग जानते हैं कि देव माता अदिति श्री कृष्ण की पत्नी सत्यभामा की संबंधी थी। श्री कृष्ण की मदद से सत्यभामा ने नरकासुर का वध किया था और यह भी दीपावली मनाने का एक प्रमुख कारण है। दोस्तों, आप अपने बच्चों को यह कहानी जरूर बताएं कि दीपावली क्यों मनाए जाते हैं और ये जो छह कहानी है यह महत्वपूर्ण है। आप लोगों में बताएं कि दीपावली मनाने का क्या-क्या रीजन है। Yes, happy Diwali, happy Diwali, happy Diwali. आप लोगों को दिवाली की शुभकामनाएं। आप अच्छे ढंग से दीपावली मनाएं, आप बड़े हर्षोल्लास के साथ दीपावली मनाएं। Once again happy Diwali.